रेस्टोरेंट जैसा खाना घर पे बनाएंगे बहुत ही कम टाइम में। इतनी तेज़ बारिश, बाहर जाने का मन है, बाहर का खाने का मन है, लेकिन जा नहीं सकते, इसलिए आज बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी मुगलाई चिकन, वो भी कम टाइम में और बहुत ही मज़ेदार। होप आपको आज की रेसिपी पसंद आए। रिटर्न रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। अगर रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को आगे से आगे शेयर करिए, एक लाइक they दीजिए और इसी तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए यूट्यूब, फेसबुक या इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही यम्मी है और क्विक बन जाएगी बिना किसी प्री प्रिपरेशन के। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। हम इसे बनाएंगे कुकर में, इसलिए मैंने ले लिया है करीबन थ्री फोर्थ कप जितना तेल। इसमें स्लाइस किए हुए दो बड़े प्याज अच्छे से भूनेंगे। आप चाहे तो ये प्रोसेस को पहले से बना के रख सकते हैं, हालांकि मैंने सारी चीज़ें इंस्टेंट ही बनाई है। अच्छे से भूनेंगे, करीबन लाल हो जाए तब तक। जब ये अच्छे से भून रहा है तब तक हम आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। हम इसे धीमी आंच पे या मध्यम आंच पे अच्छे से लाल होने देते हैं। तब तक ये ले लिए है मैंने करीबन 500 ग्राम्स जितनी chicken. इसमें डाल देंगे हाफ कप जितना दही। अब इसमें जाएगा करीबन एक बड़ा चम्मच जितने routine masale. ले लिया है मैंने Garam masala, Dhaniya powder, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और हमारी नॉर्मल लाल मिर्च जो भी आप घर में इस्तेमाल करते हैं। हाफ टी स्पून जितना मैंने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक। चीज़ें जल्दी जल्दी बन जाए, प्रोसेस लंबा ना लगे, इसलिए मैं मसाले और सारी चीज़ें एक साथ ऐड करूँगी। एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल ले लें ताकि चीज़ें अच्छे से एक दूसरे के साथ मिल जाए। अच्छे से मिला के इसे करीबन आधे घंटे के लिए साइड में छोड़ देते। मीनवाइल हमारा प्याज हो चुका है तो बस इसे निकाल लेते हैं। मैंने पूरी रेसिपी में सिर्फ थ्री फोर्थ कप, आप हाफ कप जितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं बस उतना ही ऑयल लिया है, ना ही इसमें से निकाला है ना ही एक्स्ट्रा मैंने ऑयल का इस्तेमाल किया है। बस इसे ले लिया है मैंने ग्राइंडर में, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। हल्का सा अब ठंडा हो चुका है तो इसी ग्राइंडर में ऐड कर देंगे फिर से थोड़ा सा दही। ये करीबन हाफ कप जितना मैंने दही लिया है।
और इसमें ऐड कर दूँगी एक मुट्ठी, यानी करीबन 10 से 15 काजू और बादाम मिक्स होंगे। मैंने बादाम को बिना छिलके के ऐसे ही ले लिया है। हल्के से गर्म पानी में करीबन 15 मिनट के लिए पहले से भिगो के रखे थे ताकि थोड़े से सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से ग्राइंड कर सके हम। अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप मेलन सीड्स यानी मगजतरी के बी भी इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हम नहीं ऐड करेंगे हमारे टमाटर। तो थिक gravy और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे क्रीमी gravy बनाने के लिए हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल करेंगे। अब फिर से routine masale, लेकिन मैंने नमक के साथ ऐड कर दिया है, यानी आप नमक को अपनी gravy के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच यानी चाय की चम्मच जितने मैंने सारे मसाले फिर से ले लिए हैं। इसी ग्राइंडर में ऐड करेंगे। आप चाहे तो chicken को भूनते समय भी मसाले को ऐड कर सकते हैं। जितना हो सके क्विक बनाएंगे ताकि आपको रेसिपी लंबी ना लगे और आप ट्राई करने को हिचकिचाओ। तो सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर देंगे, वो भी बिना पानी के। अब जो कुकर में बचा हुआ तेल था उसमें डाल देंगे हमारे खड़े मसाले, यानी मैंने ले लिया है दो तेज पत्ते, दो दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी यानी चार से पाँच मैंने ले ली है लौंग और इलायची, और एक छोटी चम्मच ज़ीरा। आप हरी इलायची डाल सकते हैं, आप जो भी बाकी के खड़े मसाले इस्तेमाल करते हैं या तेज़ खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसे भून लेंगे तेल में और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारी मैरिनेट की हुई chicken. मैंने बनाया है कुकर में, तो करीबन तीन सीटी में ही आराम से यानी पंद्रह मिनट में ही आराम से रेसिपी तैयार हो जाएगी। आप चाहे तो बस एक ही प्रोसेस है जो ग्राइंड करते हैं मसाला, उसे भी प्रिपेयर करके रख सकते हैं और chicken को भी मैरिनेट कर सकते हैं आधे घंटे के लिए। और साथ में हम ये पीसी हुई हमारी जो मिक्सचर है उसे ऐड कर देंगे। तो बस पाँच मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएंगे और ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करेंगे, ना ही एक्स्ट्रा मसाले ना ही ऑयल। ढक के करीबन पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ऑयल रिलीज़ होने तक हम इसे पका लेंगे। इसके बाद इसमें आप जितना पानी डालना सके, मैं बहुत ही कम डालूँगी, यानी हाफ कप जितना, ताकि हमारी gravy एकदम रेस्टोरेंट जैसी थिक बने। और chicken तो कुकर में बन रही है तो आराम से ये गल जाएगी। तो बस हाफ कप ग्राइंडर में ही मैंने ले लिया है थोड़ा सा पानी, ताकि हमारा एक्स्ट्रा कोई भी वेस्टेज ना हो और ग्राइंडर में पीसी हुई सारी चीज़ें फिर से इसमें आ जाए। तो हाफ कप पानी, कुकर की सीटी लगा दीजिए और इसे एक सीटी हाई फ्लेम और इसके बाद हम दो से तीन सीटी मध्यम आंच पे पका लेंगे।
तो बहुत ही आसान और मिनटों में बन जाने वाली ये रेसिपी तैयार हो चुकी है। बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लुक देंगे हम इसे। ये देखिए, आप चाहे तो लास्ट में कसूरी मेथी डाल सकते हैं। मैं इसमें धनिया पत्ता डाल रही हूँ, फाइन चॉप, और इसे तुरंत सर्व कर देंगे हम। तो होप आपको आज की मेरी ये restaurant style Mughlai chicken पसंद आई। मैं इसे सर्व करूँगी और इसे थोड़ा सा रेस्टोरेंट जैसा लुक भी देंगे हम। cream ड्रिजल कर लेंगे इसके ऊपर थोड़े से धनिया पत्ते, और इसे नॉर्मल रोटी के साथ मैंने सर्व किया है। आप नान, कुलचा या तो आप पराठे या तो रुमाली रोटी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। तो होप आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई। ऐसे वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिए और इसे आगे ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।